हिंदी का थोड़ा आनंद लीजिए, मुस्कुराइए। हिंदी के मुहावरे बड़े ही बावरे हैं, खाने पीने की चीजों से भरे हैं। कहीं पर फल हैं तो कहीं आटा दालें हैं, कहीं पर मिठाई है, कहीं पर मसाले हैं। चलो फलों से ही शुरू करते हैं, एक एक कर सबके मजे लेते हैं। यहाँ आम के आम और गुठलियों के भी दाम मिलते हैं। कभी अंगूर खट्टे हैं तो कभी खरबूजे खरबूजे को देखकर रंग बदलते हैं। कहीं दाल में काला है तो कहीं किसी की दाल ही नहीं गलती है। कोई डेढ़ चावल की खिचड़ी पकाता है तो कोई लोहे के चने चबाता है। कोई घर बैठा रोटियाँ तोड़ता है, कोई दाल भात में मूसर चंद बन जाता है। गरीबी में जब आटा गीला होता है तो आटे दाल का भाव मालूम पड़ जाता है। सफलता के लिए कई पापड़ बेलने पड़ते हैं। आटे में नमक तो चल जाता है, पर गेहूँ के साथ घुन भी पिस जाता है। अपना हाल तो बेहाल है, ये मुँह और मसूर की दाल है। गुड़ खाते हैं और गुलगुले से परहेज करते हैं और कभी गुड़ का गोबर कर बैठते हैं। कभी तिल का ताड़, कभी राई का पहाड़ बनता है, कभी ऊँट के मुँह में जीरा है, कभी कोई जले पर नमक छिड़कता है। किसी के अभी दूध के दांत नहीं टूटे हैं तो कहीं यहाँ पर दूध के धुले हैं। कोई जामुन के रंग सी चमड़ी पाके रोई है तो किसी की चमड़ी जैसे मैदे की लोई है। किसी को छठी का दूध याद आ जाता है तो कहीं दूध का जला छाछ को भी फूंक फूंक पर पीता है, तो फिर बस दूध का दूध पानी का पानी हो जाता है। शादी तो बूरे के वो लड्डू है जो खाए वो भी पछताए और जिसने नहीं खाए वो भी पछताते हैं। पर शादी की बात सुन सबके मन में लड्डू फूटते हैं और शादी के बाद किसी के दोनों हाथों में लड्डू होते हैं। कोई जलेबी की तरह सीधा है, कोई टेढ़ी खीर है, तो किसी के मुँह में घी शक्कर है। यहाँ पर सबकी अपनी तकदीर है। कोई चाय पानी करवाता है तो कोई अपने मतलब के लिए मक्खन लगाता है, और जब छप्पर फाड़ कर कुछ मिलता है तो सभी के मुँह में पानी आ जाता है। भाई अब कुछ भी हो, घी तो आखिर खिचड़ी में ही जाता है। जितने मुँह हैं उतनी बातें हैं। मुफ्त की मलाई सभी खाना चाहते हैं। सभी अपनी अपनी बीन बजाते हैं, पर नक्कार खाने में तूती की आवाज कौन सुनता है। सभी बहरे हैं, बावरे हैं, ये सभी हिंदी के मुहावरे हैं। ये अजब गजब मुहावरे नहीं, बुजुर्गों की अनुभवों की खान है। सच पूछो तो हिंदी भाषा की जान है।